अस्सलाम वालेकुम dear student, welcome to I M chemist. आज की जी वीडियो है, इसमें हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, that is alcohol, phenols and ethers. ठीक है, इसको हम पढ़ेंगे कि इसमें केमिकल एक्टिविटी इनकी क्या होती है, इनका स्ट्रक्चर क्या होता है, फिर उसके बाद हम इनकी क्या जो प्रिपरेशन है और इनकी फिर फर्दर कौन कौन से रिएक्शंस जो हैं वो देख दे सकते हैं, और उसके बाद हम इसका जो कंपैरिजन है वो करेंगे अल्कोहल, फिनोल का और ईथर्स का, इनकी जो डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ है वो हम डिस्कस करेंगे। अगर आप किसी भी एम डी कैट या ई कैट या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और याद रखें कि जो वीडियो होगी that would be as per the Pakistani books. ठीक है, आप इंडियंस की वीडियोस भी देखते हो, लेकिन उसमें ये होता है कि ऐसा इररेलेवेंट कंटेंट होता है, हम जो चीज़ एफ एस सी बेस पे पढ़ा रहे होते हैं वो बी एस सी में कर चुके होते हैं। सो, ऐसा कंटेंट हम लेकर आ रहे हैं जो कि एफ एस सी बेस्ड पे होगा, जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आपको हेल्प करने वाला है। सो, इसको आज हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं इसका इंट्रोडक्शन। ठीक है, इंट्रोडक्शन टू दिस चैप्टर। अब इंट्रोडक्शन में क्या है कि हमारे पास है वाटर मॉलिक्यूल। इसकी कहानी अल्कोहल्स, फिनोल, ईथर्स की जो कहानी है वो हमारे पास स्टार्ट होती है वाटर से। वो कहाँ से स्टार्ट होती है? वाटर मॉलिक्यूल से। अब ये हमारे पास क्या है, दिस इज़ अ स्ट्रक्चर या फार्मूला फॉर वाटर। अब वाटर में से आप क्या करो, वाटर में से आप एक हाइड्रोजन को रिमूव कर दो, वाटर में से आप एक हाइड्रोजन को रिमूव कर दो और इसकी जगह पे आप क्या लगा दो, कोई भी अल्काइल ग्रुप लगा दो। ठीक है, अल्काइल भी हो सकता है और या फिर एराइल भी हो सकता है। ठीक है, यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि आप अल्काइल लगा दें या फिर आप एराइल लगा दें। सो ये आपके पास क्या बनेगा, these would be the alcohols. ठीक है, अगर आपके पास अल्काइल लगेगा तो इसको क्या कहते हो, these would be the alcohols. लेकिन अगर आपने उसकी जगह पे एराइल लगा दिया, ठीक है, एराइल मतलब कि फॉर एग्जांपल आपके पास ये है, ये एच है, एराइल मीन्स यहाँ पे बेंजीन रिंग है, कि आपने बेंजीन रिंग लगा दी, तो अब ये जो एराइल लगाएंगे उसको आप क्या कहोगे, these would be the phenols. ठीक है, और फिर यहाँ पे आपकी बुक क्या लिखती है, आपकी बुक लिखती है C six H five. Now what is C six H five? Benzene जो है, बेंजीन का क्या फार्मूला होता है, molecular formula, that is C six H six. अब बेंजीन ये स्ट्रक्चर है, अब इसमें से आप एक हाइड्रोजन रिमूव कर दो, उसको सब्सटीट्यूट कर दो, ठीक है, किसके साथ, इस ऑक्सीजन एटम के साथ उसको जोड़ दो, O H group, hydroxyl group के साथ इसको जोड़ दो, तो आपके पास क्या बन जाएगा, फिनोल। इसी तरह आपके पास वाटर मॉलिक्यूल है, आप दोनों जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन सॉरी जो ऑक्सीजन के साथ जो हाइड्रोजन दोनों लगे हुए हैं, आप इन दोनों को सब्सटीट्यूट कर दो आर ग्रुप के साथ, मतलब अल्काइल ग्रुप के साथ। इसमें एक के ऊपर हम डैश लगा देते हैं, डैश मीन्स कि अल्काइल ग्रुप्स जो हैं ये सेम भी हो सकते हैं और ये डिफरेंट भी हो सकते हैं। अल्काइल क्या होता है, अल्काइल मीन्स जो आपके पास स्ट्रेट चेन हाइड्रोकार्बन है, ठीक है, जो हमारे पास स्ट्रेट चेन हाइड्रोकार्बन है या जो ब्रांच चेन हाइड्रोकार्बन है, इनको क्या कहते हैं, these are the alkyl groups. और एराइल के अंदर हम क्या क्या पढ़ते हैं फिर, जो बेंजीन के जो कंपाउंड होते हैं, जहाँ पे बेंजीन रिंग होती है, उसको हम क्या कहते हैं, These are the aromatic compound या फिर आपको आप उनको एराइल कहते हो, ठीक है, एराइल या फिर एरोमेटिक कंपाउंड, ठीक है। जो बेंजीन के जितने भी कंपाउंड्स होते हैं वो हम लोगों ने लास्ट जो चैप्टर पढ़ा था बेंजीन का, उसके अंदर हम लोगों ने पढ़ा कि these are the aromatic compound. So ये देखो, ये अगर आप इनको देखते हैं तो इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या कर रहे हो आप, हाइड्रोजन एटम जो है वाटर का उनको सब्सटीट्यूट कर रहे हो डिफरेंट ग्रुप्स के साथ या एटम या ग्रुप ऑफ एटम के साथ सब्सटीट्यूट कर रहे हो, तो उससे आपके पास किस चीज़ की फॉर्मेशन हो रही है, you are getting alcohols, you are getting phenols and you are getting ether, ठीक है। इस क्लास को आप क्या कहते हो, this is the ether. So अभी आज का जो uh, हमारा टॉपिक है that is with regards to alcohols, ठीक है। आज की जो टॉप वीडियो है that is about alcohols. इसकी हम क्लासिफिकेशन देखेंगे कि हम इसको कैसे क्लासीफाई करते हैं। सो, याद रखें कि अल्कोहल्स जो हैं these are the organic compound. ये हमारे पास क्या है, these are the organic compounds. Organic compounds क्यों हैं, because they contain carbon and hydrogen, ठीक है। इनके बीच में क्या होता है, कार्बन और हाइड्रोजन होता है, और इनका जो फंक्शनल ग्रुप होता है, इनका जो फंक्शनल ग्रुप होता है जिसकी वजह से हम इनको पहचान सकते हैं, ठीक है। फंक्शनल ग्रुप्स हम लोगों ने क्या पढ़ा था लास्ट चैप्टर के अंदर, जो अल्केन्स हम पढ़ रहे थे उससे पहले हम लोगों ने फंक्शनल ग्रुप्स के अबाउट पढ़ा था कि फंक्शनल ग्रुप्स क्या होता है कि वो ग्रुप होता है जो कि कैरेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टीज़ दे रहे होते हैं किसी भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को। तो इसके अंदर जो फंक्शनल ग्रुप होता है दैट इज़ OH, और ये जो OH है इसको क्या कहते हो, that is the hydroxyl group, ठीक है। ये इसकी बेसिक प्रॉपर्टी होती है। जहाँ पे भी आपको OH नज़र आए इसका मतलब है कि अगर आर ग्रुप लगा हुआ है, एराइल अल्काइल ग्रुप लगा हुआ है, तो इसका मतलब है this would be the alcohol. तो इसके अलावा इसके बहुत सी कॉमन यूजेस भी हैं नेचर के अंदर, इंडस्ट्री के अंदर और इवन हमारे हाउसेस के अंदर। और दूसरी बात यह है कि अगर हम इनकी पीछे हिस्ट्री की तरफ जाते हैं सो ये एक डिराइव्ड हुआ था अरेबिक से, अरेबिक वर्ड से, ठीक है। That was actually derived from the Arabic word that is al-kohol, ठीक है। यहाँ से इस एक्चुअली इसको डिराइव्ड किया गया था। और इसका मतलब ये है कि ये जो पहले वाला है अल, अल का मतलब होता है पाउडर, अल मीन्स दी पाउडर। और उसके बाद जो लेटर है कोहल, इसका क्या मतलब होता है, दैट इज़ दी एसेंस. अब किसकी एसेंस, इथाइल अल्कोहल, ठीक है। इथाइल अल्कोहल जो है E T H Y, ethyl alcohol. अब इथाइल अल्कोहल का फॉर्मूला क्या होता है, C H three C H two and O H. इसको इनिशियली किस चीज़ से सिंथेसाइज किया गया था, वाइन से, जो शराब होती है वहाँ से इसको निकाला गया था।
और जिसको आप ग्रेन अल्कोहल भी कहते हो। इथाइल अल्कोहल को इन अदर नेम जो है ये अब आपने अपने पास नोट करना है, that is also known as grain alcohol. ठीक है, स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है, आप इसको ठीक कर लेना। ठीक है, दिस इज़ अल्कोहल। अच्छा जी, अब इसको आप क्या कहते हो, this is also known as grain alcohol. So अगर इसको वाइन से जो है तो डिराइव किया गया है या वाइन से इसको ऑब्टेन किया गया है तो इसको आप कह सकते हो कि it is considered to be the essence of wines, it is considered to be the essence of wine. तो इसलिए इसको हम अल्कोहल का जो नेम है वो देते हैं। उसके बाद एक और टाइप का अल्कोहल जो है जिस बहुत कॉमन है, जिसको आप कहते हो मिथाइल अल्कोहल। ठीक है, मिथाइल अल्कोहल क्या है, that is C H three और ओ एच। ठीक है, मिथाइल के साथ आप ओ एच लगा दो, so that would be the methyl alcohol. अब इसको आप कहाँ पे यूज़ करते हो, it is use as a fuel. ठीक है, फ्यूल के तौर पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। आप इसको किसी चीज़ के अंदर, किसी चीज़ को डिज़ोल्व करना है तो आप एज अ सॉल्वेंट आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसी तरह आपके पास एक और टाइप का अल्कोहल, आप उसका नाम सुनते हो, that is iso propyl alcohol. ठीक है, इसका अगर आप स्ट्रक्चर ड्रॉ करना चाहते हैं तो आइसोप्रोपाइल का स्ट्रक्चर कुछ ही होता है, सी एच यहाँ पे हो जाएगा सी एच थ्री, यहाँ पे सी एच थ्री और यहाँ पे ओ एच। ठीक है, तो this is the isopropyl alcohol. अब इसको यूज़ करते हैं एज अ स्किन क्लीनर। ठीक है, एज अ स्किन क्लीनर। ठीक है, जब आ, कोई माइनर जो कट जो है वो लग जाते हैं बॉडी में, तो हम आ, जो आइसोप्रोपाइल अल्कोहल है इसका इंजेक्शन जो है उस जगह पे लगा देते हैं, तो वहाँ पे जो हमारे पास जो स्किन है वो क्या हो जाती है, वो क्लियर हो जाती है, साफ़ हो जाती है। अब आ, इनको सिंथेसाइज करने के बहुत सारे डिफरेंट मेथड्स होते हैं कि आप Alcohols को कैसे प्रिपेयर कर सकते हो या सिंथेसाइज कर सकते हो, लेकिन वो जो है that would be discussed in the later parts. आज की जो वीडियो है इसमें हम पहले डिस्कस कर लेते हैं इसके स्ट्रक्चर को। पहले हम इसके स्ट्रक्चर को डिस्कस कर लेते हैं, अल्कोहल का जो स्ट्रक्चर है। अब जैसे आपको ये पता है कि हमारे पास क्या चीज़ है, we have R O and then H. ठीक है, और ये हमारे पास आता कहाँ से है, वाटर का जो हाइड्रोजन एटम है उसको आप क्या कर रहे हो, सब्सटीट्यूट कर रहे होते हो साथ में। अब अगर हम इसको लिखते हैं कुछ यूँ करके, वाटर होता है इस तरह, ठीक है, इसके ऊपर क्या होते हैं, दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो अल्कोहल को हम ऐसे लिख सकते हैं आर ओ और एच। अब अगर हम इसके बॉन्ड एंगल की बात करते हैं, यहाँ पे जो बॉन्ड एंगल है that is one zero five, one zero four point five degree in case of water, और अगर अल्कोहल की बात करते हो तो ये हमारे पास हो जाता है वन ज़ीरो एट पॉइंट नाइन। अब आप लोगों ने वेस्पर थ्योरी और वी बी टी वगैरह सारी पढ़ी हुई है, उसमें आप लोग क्या पढ़ते हो कि जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो क्या करते हैं, ऊपर से फोर्स ऑफ रिपल्शन अप्लाई कर देते हैं बॉन्डिंग पेयर के ऊपर, तो जो बॉन्ड एंगल है वो कंप्रेस हो जाता है। वैसे ही ये जो हमारे पास ऑक्सीजन है, अभी हम बात करने वाले भी हैं कि that is S P three hybridized.
तो एस पी थ्री हाइब्रिडाइज का जो अपना आइडियल बॉन्ड एंगल होता है that is one zero nine point five, लेकिन वाटर में क्या होता है, डिक्रीज होकर वन जीरो फोर पॉइंट फाइव होता है। तो उसकी वजह क्या है कि जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है ऑन द ऑक्सीजन एटम, ये कंप्रेस कर लेते हैं इस इन बॉन्ड पेयर को, तो हाइड्रोजन एटम जो आपस में बहुत ज़्यादा करीब आ जाते हैं तो बॉन्ड एंगल जो है वो कम हो जाता है। लेकिन अगर आप अल्कोहल्स में देखते हो, अल्कोहल्स में भी एग्जैक्टली यही चीज़ है, लेकिन अल्कोहल में यहाँ पे क्या है, कार्बन एटम होता है। अब कार्बन एटम का जो साइज़ है वो एज़ कंपेयर टू हाइड्रोजन ज़्यादा होता है। तो अगर ये लोन पेयर कंप्रेस करने की कोशिश कर, करते भी हैं तो उतना ज़्यादा कंप्रेस नहीं कर सकते जितना ज़्यादा हाइड्रोजन को कर सकते हैं। सो इसलिए इसका जो बॉन्ड एंगल होता है वो वन ज़ीरो फोर पॉइंट फाइव की बजाय वन ज़ीरो एट पॉइंट नाइन डिग्री होता है। सो, अभी अगर हम इसकी हाइब्रिडाइजेशन के अबाउट थोड़ी सी बात कर लेते हैं तो हाइब्रिडाइजेशन इसके अंदर कौन सी होती है। देखो आपके पास ये आ, मैं आपको इसकी जस्ट ट्रिक से बताऊंगा, ठीक है। जैसे मैंने पहले भी वीडियोस के अंदर आपको ट्रिक बताई हुई है, तो आप वही ट्रिक यहाँ पे यूज़ करें तो आपके जो सेकेंड ईयर है, मतलब जो एफ एस सी है, सॉरी एफ एस सी तक की जो जितनी भी हाइब्रिडाइजेशन है वो आप इजीली पिक कर सकते हो। देखो अब यहाँ पे क्या है कि वो ऑक्सीजन ने कितने बॉन्ड बनाए हुए हैं, ऑक्सीजन यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है कि दो बॉन्ड बनाए हुए हैं, ठीक है, दो बॉन्ड बनाए हुए हैं, और लोन पेयर्स कितने हैं, दो हैं। तो जब कभी आप हाइब्रिडाइजेशन फाइंड आउट करते हो तो जहाँ पे आपके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो, जहाँ पे डबल बॉन्ड हो या जहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड मौजूद हो, तो उसको आपने यूँ काउंट करना है जैसे आपके पास क्या है, सिंगल बॉन्ड है। एक लोन पेयर को आप एक सिंगल बॉन्ड काउंट करो। तो यहाँ पे अगर देखो तो दो सिंगल सिग्मा बॉन्ड तो बनाए हुए हैं ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में, एक लोन पेयर ये है, एक लोन पेयर ये है। तो इसका मतलब है कि एक लोन पेयर को आप सिंगल बॉन्ड काउंट करो, दूसरे को भी सिंगल बॉन्ड काउंट करो। तो इसका मतलब इसने यहाँ पे ऑक्सीजन ने कितने बॉन्ड बनाए हुए हैं, चार बॉन्ड बनाए हुए हैं। तो आप एक एस ले लो और तीन पीस ले लो तो कितने ऑर्बिटॉल्स हो गए, फोर। अगर ये फोर ऑर्बिटॉल हो गए तो इस, इन तीनों को कंबाइन करो तो क्या बन जाएगा, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज। तो इसलिए ये जो वाटर मॉलिक्यूल है इसमें ऑक्सीजन एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड है। Same goes for this oxygen atom in case of alcohols. Alcohols में भी क्या होता है कि आपके पास दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो ये बॉन्ड है। लोन पेयर को सिंगल बॉन्ड की तरह काउंट करो, एक लोन पेयर को एक बॉन्ड की तरह, दूसरे लोन पेयर को दूसरे बॉन्ड की तरह। इसका मतलब है दो बॉन्ड ये हो गए, दो बॉन्ड ये हो गए, चार। तो इसलिए हमारे पास ये भी क्या है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड ही होता है। बॉन्ड एंगल आपको मैंने बता दिया है। अभी हम पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन, ठीक है, इनको आप क्लासीफाई कैसे कर सकते हो, हम पढ़ते हैं Classification of Alcohols. बाकी जो फिनोल्स वगैरह हैं वो हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। अब Classification of Alcohols की बात कर लेते हैं। तो देखो अल्कोहल्स जो हैं इनको आप ब्रॉडली क्लासीफाई करते हो दो क्लासेस के अंदर। Broadly they are classified into two classes. एक आपके पास होता है एलिफेटिक अल्कोहल, एक आपके पास होते हैं एरोमेटिक अल्कोहल्स, ठीक हो गया। अब यहाँ पे एलिफेटिक जो है इसको फिर आप फर्दर कैटेगराइज करते हो दो कैटेगरीज के अंदर। एक होता है मोनोहाइड्रिक अल्कोहल एक होता है पॉलीहाइड्रिक अल्कोहल। इसमें आ, कहीं पे आपको ये भी आ सकता है डाईहाइड्रिक, ठीक है। डाईहाइड्रिक वैसे एक से ज़्यादा अगर हो ना तो उसको आप कहाँ पे कैटेगराइज कर देते हो, पोली के अंदर, लेकिन हम चले यहाँ पे डाई भी लिख देते हैं। अब उसके बाद ये जो मोनोहाइड्रिक है इसकी फिर फर्दर Classification की जाती है थ्री टाइप्स के अंदर, ठीक है। इसमें एक होता है वन डिग्री अल्कोहल, जिसको आप क्या पढ़ते हो, primary alcohol, that is the primary alcohol. फिर आप पढ़ते हो two degree alcohol, that is the secondary alcohol. फिर आप पढ़ते हो three degree alcohol, that is what, that is the क्या कहते हैं इसको, टर्शरी अल्कोहल, ठीक है। तो ये बेसिकली इसकी सारी टाइप्स होती हैं कि आप किस तरह इसको कैटेगराइज कर सकते हो। अगर आप इसकी एग्जांपल देखना चाहें तो आप आपके पास बहुत सारी एग्जांपल्स होती हैं। पहले हम ले लेते हैं एरोमेटिक की। एरोमेटिक की कोई अगर हम एग्जांपल लें, फॉर एग्जांपल जिसमें बेंजीन रिंग है, तो ये बेंजीन रिंग बना ली और बेंजीन रिंग के साथ आप क्या अटैच कर दो, सी एच टू और ओ एच अटैच कर दो, ठीक है। अब याद रखें कि in case of this alcohols benzene ring के साथ ओ एच आपने डायरेक्टली अटैच नहीं करना, ठीक है, फिर फिनोल में चला जाता है। तो ये ये सी है, ठीक है। ये अब ये C H two O H है, इसका मतलब इसका नाम क्या बन जाएगा, that will be the benzyl alcohol. Now this is what, this is an aromatic alcohol because इसके अंदर क्या मौजूद है, we have the benzene ring. अब हमारे पास एक है डाईहाइड्रिक अल्कोहल। अब डाईहाइड्रिक अल्कोहल में क्या होता है कि फॉर एग्जांपल ये एक कार्बन है, ये कार्बन है, इसके साथ आप ओ एच लगा दो, यहाँ पे यहाँ पे भी ओ एच लगा दो, बाकी वैलेंसी कार्बन की फोर होती है तो आप यहाँ पे इसको सेटिस्फाइड कर दो। तो आप देख सकते हो इसके अंदर कितने हाइड्रोक्सिल ग्रुप्स लगे हुए हैं, टू हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगे हुए हैं, तो इसको आप डाईहाइड्रिक अल्कोहल कहते हो। इसी तरह आपके पास है ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल। ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल में आपके पास तीन कार्बन है, तीनों के साथ आप ओ एच जोड़ दो, ठीक है, तीनों के साथ आप क्या लगा दो, ओ एच लगा दो। यहाँ पे दो हाइड्रोजन आएंगे, यहाँ पे कितने हाइड्रोजन आ जाएंगे, ये वन टू, ये थ्री, ये फोर, यहाँ पे तीन बॉन्ड ऑलरेडी हैं, एक यहाँ पे हाइड्रोजन आ जाएगा। तो इसमें आपको कितने जो ओ एच ग्रुप हैं वो नज़र आ रहे हैं, three. So that is trihydric alcohol. और इसका आप लोगों ने कॉमनली नेम सुना होगा ग्लाइसरोल, ठीक है, commonly this is known as glycerol. और ये जो C H two, C H two और ओ एच है, इसको आप क्या कहते हो, ग्लाइकोल। तो मैं यहाँ पे इसको ग्लाइकोल लिख देता हूँ, G L Y C O L, glycol, ठीक है। चलें यहाँ पे दोबारा लिख देते हैं, C H two, C H two, O H and then O H. Now this is what, this is a dihydric alcohol which is glycol. Anyways, एक से ज़्यादा अगर हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट है ना, so that would be the polyhydric alcohol. फिर उसमें डाईहाइड्रिक या पॉलीहाइड्रिक में हम फिर इसको आप ट्राईहाइड्रिक भी कह सकते हो। कितने हाइड्रोक्सिल ग्रुप हैं, तीन हैं, so that would be trihydric alcohol.
अब हम बात करते हैं इसकी मोनोहाइड्रिक की। मोनोहाइड्रिक जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास है C H three O H methanol बन गया, C H three C H two O H ethanol बन गया, ठीक है। अब इसके अंदर एक ओ एच है। इसी तरह इससे पहले जो हम लोगों ने आइसोप्रोपाइल अल्कोहल की बात की, सी एच थ्री, यहाँ पे हम ओ एच लगा देते हैं, ये एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप लगा हुआ है। तो अब इस इन सब में आप देख सकते हो एक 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 ही हाइड्रोक्सिल ग्रुप हम लोग लगा रहे हैं। So these are the monohydric. Mono का मतलब होता है सिंगल, ठीक है। हाइड्रिक मीन्स कि यहाँ पे हाइड्रोक्सिल ग्रुप कितने टाइम्स है। So mono means single, di means two, poly means ज़्यादा, एक से ज़्यादा। अब हम बात कर लेते हैं इसकी प्राइमरी अल्कोहल की, सेकेंडरी अल्कोहल की और टर्शरी अल्कोहल की। जो ये आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको आपने थोड़ा ध्यान से समझना है कि आप इसको कैसे कैटेगराइज कर लेते हो। तो हम इसको इस तरह करते हैं नेक्स्ट पेज पे। अच्छा चलें, हमारे पास स्पेस है। तो पहले हम बात करते हैं प्राइमरी अल्कोहल की। प्राइमरी अल्कोहल में क्या होता है कि ये जो ओ OH है ये आपका काम कर रहा होता है क्या, as a functional group. This is the functional group for alcohol जो हमने स्टार्ट में ही पढ़ा। अब इसके साथ अगर फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक कार्बन लगा हुआ है डायरेक्टली इस ऑक्सीजन के साथ या इस हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ, अगर एक कार्बन डायरेक्टली लिंक्ड है, so that would be the primary alcohol, ठीक है। ये आपके पास क्या है, प्राइमरी अल्कोहल है। इसी तरह अगर आपके पास है सी एच थ्री, अगर आपके पास है सी एच टू, अगर आपके पास है ओ एच, तो इस ओ एच के साथ डायरेक्टली कितने कार्बन लगे हुए हैं, एक ही कार्बन लगा हुआ है। So that is also an कौन सा अल्कोहल है, प्राइमरी अल्कोहल। इसी तरह अगर आपके पास फॉर एग्जांपल ये चीज़ है C H three C H C H three C H two and then ये ओ एच। अब इसमें अगेन स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं कि इस कार्बन के साथ तो यहाँ पे भी कार्बन है, लेकिन आपने वो कार्बन देखना होता है जो अल्फ़ा कार्बन होता है, जो है जो फंक्शनल ग्रुप के साथ डायरेक्टली लिंक्ड होता है। सो इस कार्बन को अगर आप देखो तो ये फंक्शनल ग्रुप के साथ डायरेक्टली लिंक्ड है, so that is the alpha carbon. और इस कार्बन के साथ दो हाइड्रोजन है, सो ये अगेन आप इसको कैटेगराइज कहाँ पे करोगे, that is the primary alcohol, ठीक है। तो प्राइमरी अल्कोहल के अबाउट ये बात याद रखें कि प्राइमरी अल्कोहल में जो फंक्शनल ग्रुप के साथ कार्बन एटम है, अगर वो सिर्फ एक ही कार्बन एटम अटैच्ड है, अल्फ़ा कार्बन सिर्फ एक ही है बस, तो उसको क्या कहोगे, that would be the primary alcohol. Secondary की अगर आप बात करें तो सेकेंडरी में क्या होता है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे ओ OH है, ठीक है, इसको आपने एक कार्बन के साथ जोड़ दिया और ये कार्बन फर्दर लगा हुआ है दूसरे मिथाइल ग्रुप के साथ, ठीक है, ये दो यहाँ पे एक कार्बन, ये सी एच थ्री, यहाँ पे हाइड्रोजन है। अब अगर आप देखो ये आपके पास क्या है, this is the functional group. Functional group के साथ जो डायरेक्टली लिंक कार्बन है that is alpha carbon, और अल्फा कार्बन के साथ जो कार्बन होता है that is the beta carbon. ये एक बीटा कार्बन हो गया, ये दूसरा बीटा कार्बन हो गया। अब यहाँ पे कितने बीटा कार्बन हैं, दो बीटा कार्बन हैं, तो इसको कहाँ पे कैटेगराइज करते हो, that is the secondary अल्कोहल। ठीक हो गया। अब इसके बाद अगर हम इसको ऐसे लिखते हैं सी एच थ्री, यहाँ पे हमारे पास है सी एच, ये ओ एच है, ठीक है, फिर हमारे पास है सी एच टू, फिर हमारे पास है सी एच थ्री। इसका नाम क्या होता है, butane two ol. Two ol क्यों लिखते हैं, ये नोमेनक्लेचर में पढ़ेंगे, कार्बन नंबर टू के ऊपर हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। अब ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप है, हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ डायरेक्टली लिंक ये वाला कार्बन है, that is alpha carbon. Alpha carbon के साथ ये डायरेक्टली लिंक है, तो एक बीटा कार्बन ये हो गया और दूसरा बीटा कार्बन ये हो गया। So again this is an example of secondary alcohol. इसी तरह आपके पास ये फाइव सिक्स मेंबर्ड रिंग है और इसके साथ यहाँ पे एक हाइड्रोजन है और यहाँ पे क्या है, एक ओ एच है। तो अब इसको देखो, ये आपके पास क्या है, दिस इज़ अ कार्बन, ठीक है, ये फंक्शनल ग्रुप है और ये कार्बन है, दिस इज़ अल्फा कार्बन। ये अल्फा कार्बन यहाँ पे भी कार्बन के साथ अटैच्ड है, यहाँ पे भी कार्बन के साथ अटैच्ड है, तो ये एक बीटा कार्बन हो गया और ये सेकंड बीटा कार्बन हो गया। सो सो अगेन ये जो आपके पास साइक्लो हेक्सानोल है दैट इज़ सेकेंडरी अल्कोहल। तो इस तरह आप इनको कैटेगराइज कर सकते हो कि कौन सा प्राइमरी है और कौन सा सेकेंडरी है। और उसके बाद थर्ड जो कैटेगरी है that is the tertiary alcohol. Third जो इसकी टाइप है, जिसकी क्लासिफिकेशन आप कर सकते हो, उसमें क्या होता है कि जो अल्फ़ा कार्बन है that is attached with, for example हमारे पास ये ओ एच है, इसको आप फर्दर तीन कार्बन के साथ अटैच कर दो। ये ओ एच फंक्शनल ग्रुप, इसके साथ डायरेक्टली लिंक कार्बन जो that is alpha carbon, alpha carbon यहाँ भी एक कार्बन के साथ है, एक बीटा कार्बन ये हो गया, दूसरा बीटा कार्बन ये हो गया, तीसरा बीटा कार्बन ये हो गया। सो अगर तीन बीटा कार्बन हैं तो these would be the tertiary alcohol. इसको आप कहाँ पे कैटेगराइज करते हो, इसको आप कैटेगराइज करते हो टर्सरी अल्कोहल में। इसी तरह अगर आपके पास फॉर एग्जांपल ये कार्बन एटम है, इसके साथ आप क्या लगा दो, यहाँ पे एक फिनाइल ग्रुप है, यहाँ पे दूसरा फिनाइल ग्रुप है, यहाँ पे तीसरा फिनाइल ग्रुप है, और इसको आप अटैच कर दो किसके साथ, ओ एच के साथ। So that would be what, that would be the triphenyl triphenyl methanol. Triphenyl methanol, phenyl क्या है, बेंजीन रिंग है, ठीक है, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो। ओ एच है, यहाँ पे directly link carbon alpha carbon है, अल्फा कार्बन के साथ यहाँ पे एक बेंजीन रिंग अटैच कर दो, यहाँ पे दूसरी बेंजीन रिंग अटैच कर दो, यहाँ पे तीसरी बेंजीन रिंग जो है उसको आप अटैच कर दो। सो ये क्या बन जाएगा, that would be triphenyl methanol. और ये अगेन क्या होता है, ये अल्फा कार्बन है, ये यहाँ पे कार्बन है, सो ये बीटा कार्बन, यहाँ पे भी कार्बन, ये भी बीटा कार्बन, ये भी बीटा कार्बन, तो तीन बीटा कार्बन हैं। So now this is what, this is a tertiary alcohol. So these were the classification कि आप इसको कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट के अंदर हम इसका नोमेनक्लेचर देखेंगे कि हम अल्कोहल्स को कैसे नेम दे सकते हैं। Thanks for watching.